अभी मैं आप लोगों से जिस माध्यम से जुड़ी हूँ, निश्चित रूप से वो मोबाइल होगा या फिर लैपटॉप होगा। क्या मैं गलत हूँ? नहीं। हमारी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो बैटरी से संचालित होती हैं। हमारे घर में जो रेडियो है उसमें भी बैटरी है, टॉर्च है उसमें भी बैटरी है। साथ ही साथ आपने देखा होगा कि हार्ट पेशेंट जो होते हैं, जिनका हार्ट ठीक से पंप नहीं करता है, तो उन्हें पेस मेकर लगाने की आवश्यकता होती है। पेस मेकर में भी बैटरी लगा होता है। तो इस तरह से देख रहे हैं कि बैटरी हमारे जीवन को भी संचालित कर रही है। हम अपने चारों तरफ बैटरी से किस तरह से घिरे हुए हैं। बैटरी यानी जहाँ पर केमिकल एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी का रिलेशन होता है। तो इसी से रिलेटेड जो अध्याय है वो हम पढ़ने वाले हैं, वो है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। जैसे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के और भी जो यूजेस हैं वो हम देख लेते हैं कि यदि मान लीजिए वायरलेस चार्जिंग है, वायरलेस चार्जिंग यानी जहाँ पर मोबाइल चार्ज करना है और वायर की आवश्यकता ही ना हो, एक स्टैंड रहे और उसमें हम मोबाइल रखते अपने आप वो चार्ज होता रहे। इलेक्ट्रिक कार जो लगातार चलता रहे बिना रुके, तो उसमें भी बार-बार चार्ज करने की आवश्यकता होती है, तो वो हो गया इलेक्ट्रिक कार। तो बैटरी का कितना यूज़ है हमारी लाइफ में ये हम जान चुके हैं। साथ ही साथ इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग में क्या होता है आपने देखा होगा, तांबे की चाबी, यानी वो वास्तव में क्या होती है, तांबे की चाबी जो है वो स्टील की होती है और उस पर तांबे का लेयर चढ़ा होता है। वैसे ही चांदी की चम्मच आपने देखी होगी, तो उसमें लोहे की चम्मच होती है वास्तव में, उस पर हम चांदी की इलेक्ट्रोप्लेटिंग करते हैं। तो यहाँ जो इलेक्ट्रोप्लेटिंग कर रहे हैं इससे क्या फ़र्क पड़ रहा है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग के द्वारा हम ये देख रहे हैं कि धातु की जो सुंदरता है वो बढ़ रही है, धातु हमारे लिए ज़्यादा यूज़फुल हो जा रहा है, ज़्यादा वो टिकाऊ हो जाता है। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग के द्वारा हम ये सब कर सकते हैं। इलेक्ट्रोप्लेटिंग भी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से जुड़ा हुआ है। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एक ऐसा ब्रांच है केमिस्ट्री का जो प्रकृति के अनुकूल अभिक्रियाएं होती हैं उसको करने में मदद करता है। इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन जो होते हैं वो एनर्जी एफिशिएंट होते हैं और ये पर्यावरण प्रदूषण रहित भी होते हैं। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री रसायन विज्ञान की एक ऐसी शाखा है जिसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी एवं केमिकल एनर्जी के मध्य पारस्परिक संबंध और उनके एप्लीकेशंस यानी उसके अनुप्रयोगों का अध्ययन किया जाता है। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का जो और भी यूज़ है, जैसे सोडियम, मैग्नीशियम, कुछ यौगिक जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, कुछ गैसेस जैसे कि फ्लोरीन, क्लोरीन, इनको बनाने में, इनको संश्लेषित करने में या अन्य कई भी केमिकल हैं जिसको बनाने में विद्युत रासायनिक अभिक्रियाओं को यूज़ किया जाता है। अब हम देखेंगे जैसे बैटरी है, ईंधन सेल है, जिसको हम बहुत जगह पे यूज़ करते हैं। तो इसमें क्या होता है, इसमें रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है और बैटरी या ईंधन सेल का प्रयोग बहुत सारे उपकरणों में किया जाता है। हमारे शरीर में होने वाली जो बहुत सारी क्रियाएं हैं, जैसे कोशिका से कम्युनिकेशन है मस्तिष्क तक जाता है या मस्तिष्क से जो सूचनाएं कोशिकाओं तक आती हैं, कोशिकाओं कोशिकाओं के मध्य जो सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, उसके पीछे भी जैव रासायनिक क्रियाएं ही होती हैं। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री स्टार्ट करने से पहले हमें थोड़ा सा कुछ जो बेसिक इसके पॉइंट्स हैं वो भी जानने चाहिए। कुछ ऐसी अभिक्रियाएं होती हैं जो स्वतः होती हैं, यानी अपने आप होने वाली अभिक्रियाएं, जो प्राकृतिक अभिक्रियाएं होती हैं। जैसे आपने देखा होगा कि पहाड़ों से झरने जब नीचे गिरते हैं तो अपने आप वो नीचे गिर रहा है, पानी झरनों से हमेशा नीचे की तरफ गिरता है। यदि उस पर हम बाह्य कार्य नहीं करते हैं तब तक वह पानी नीचे ही आता है, कभी भी वह अपने आप ऊपर की तरफ नहीं जाता है। तो झरने के पानी का नीचे आना एक स्वतः घटना है। तो ऐसे बहुत सारी प्राकृतिक घटनाएं जो हैं, जो अपने आप होती रहती हैं, वो स्वतः होती हैं। वहीं दूसरी ओर कुछ ऐसी घटनाएं हैं जो अस्वतः होती है, जो अपने आप नहीं होती है, उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा फोर्स लगाने की आवश्यकता होती है। तो अब हम इन अभिक्रियाओं को दो भागों में बांट सकते हैं। कुछ अभिक्रियाएं होती हैं जो स्वतः प्रवर्तित होती हैं, कुछ ऐसी होती है जो अस्वतः होती हैं। तो अब हम जान लेते हैं स्वतः प्रवर्तित जो रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं जिनके होने पर उत्पन्न ऊर्जा, मतलब ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिनके होने पर उत्पन्न ऊर्जा से विद्युत का उत्पादन होता है, इसे हम कहते हैं स्वतः प्रवर्तित रासायनिक अभिक्रियाएं। इसी तरह से कुछ अस्वतः अभिक्रियाएं होती हैं, स्वतः रासायनिक अभिक्रिया, जिसके लिए हम देखेंगे कि विद्युत ऊर्जा देने पर स्वतः अप्रवर्तित रासायनिक परिवर्तन होता है। मतलब यहाँ पर जो अस्वतः अभिक्रिया थी अब वह स्वतः अभिक्रिया में परिवर्तित होने लगती है जब उसमें विद्युत ऊर्जा दे रहे हैं। तो कुछ ऐसे रिएक्शंस होते हैं जहाँ पे रासायनिक अभिक्रिया विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करती है या रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। कुछ ऐसी अभिक्रियाएं होती हैं जिसमें कि विद्युत ऊर्जा देने पर रासायनिक क्रिया संपन्न होती है।
इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अध्ययन में हमें कुछ बेसिक जो स्टेप्स हैं, बेसिक जो कुछ पद होते हैं वो भी पता होने चाहिए। इसमें से बहुत सारी चीज़ें आप क्लास इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं। अभी हम थोड़ा सा इसमें कुछ कुछ जो मुख्य बिंदु हैं उस पर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे ऑक्सीकरण अंक या ऑक्सीकरण संख्या, ऑक्सीडेशन नंबर। तो ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है? परमाणु जब भी बंध बनाते हैं तो या तो वो इलेक्ट्रॉन त्याग देते हैं या फिर इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं। तो परमाणुओं द्वारा जितने इलेक्ट्रॉन बंध बनाते समय त्यागे जाते हैं या बंध बनाते समय जितने इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए जाते हैं, वही संख्या उसकी क्या होगी? ऑक्सीकरण संख्या, ऑक्सीडेशन नंबर। तो ऑक्सीडेशन नंबर को हम दो तरीके से व्यक्त कर सकते हैं। यदि हम किसी उदासीन अणु के बारे में बात करते हैं जैसे हाइड्रोजन तो H2, यदि हम उदासीन परमाणु के बात बारे में बात करते हैं जैसे कॉपर, जिंक, तो इसके लिए जो कुल ऑक्सीकरण संख्या होती है वो होती है शून्य। दूसरी ओर यदि हम आयन की ऑक्सीकरण संख्या देखें तो वो क्या होगी? आयन के ऊपर जितने आवेश होंगे, जैसे यदि हम Zn2 plus कहते हैं तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या क्या होगी? बराबर प्लस टू, यानी कॉपर है तो कॉपर टू प्लस यदि है तो उसके लिए ऑक्सीकरण अंक होगा इक्वल टू प्लस टू। तो किसी भी आयन के लिए जो ऑक्सीकरण संख्या है वह उसके आवेशों की संख्या हो गई और उदासीन परमाणु या अणु के लिए जो कुल ऑक्सीकरण संख्या का मान है वह होगा शून्य। अब हम सीखेंगे कि ऑक्सीकरण और अपचयन क्या है। इसके ऑक्सीजन हाइड्रोजन कॉन्सेप्ट को भी पढ़ेंगे और इसके इलेक्ट्रॉनिक संकल्पना के बारे में भी हम जानेंगे। जैसे यदि हम ऑक्सीकरण की परिभाषा ऑक्सीजन के आधार पर दें तो पदार्थ द्वारा ऑक्सीजन या ऋण विद्युतीय तत्व का ग्रहण करना या हाइड्रोजन या धन विद्युतीय तत्व त्याग देना ऑक्सीकरण कहलाता है। तो ऑक्सीकरण क्रिया में ऑक्सीजन जुड़ेगा या कोई ऋण विद्युतीय तत्व भी जुड़ सकता है, साथ ही साथ हाइड्रोजन के निकलने या किसी धन विद्युतीय तत्व के निकलने की क्रिया, तो ये ऑक्सीकरण होगी। एग्जाम्पल में देख लेते हैं, सल्फर ऑक्सीजन से क्रिया करके SO2 बना रहा है, यानी सल्फर का यहाँ ऑक्सीकरण हुआ, सल्फर में ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, equal to sulphur dioxide. Two F E C L two plus C L two is equal to two F E C L three. तो यहाँ पर जो एफ ई है वो फेरस है और जब दूसरी तरफ हम F E C L three देख रहे हैं वो फेरिक है, तो यहाँ ऑक्सीकरण संख्या जो है वो बढ़ती। हाइड्रोजन या धन विद्युतीय तत्व का ग्रहण होना, साथ ही साथ ऑक्सीजन या ऋण विद्युतीय तत्व का निकलना।
अपचयन की क्रिया होगी। उदाहरण में Cl2 plus H two equal to two H C L. तो यहाँ पर जो Cl2 है यानी क्लोरीन है उस पर हाइड्रोजन ऐड हो रहा है तो टू एच सी एल में चेंज हुआ। दूसरा हम रिएक्शन देख रहे हैं two H G C L two plus S N C L two is equal to H G two C L two plus S N C L four. तो यहाँ जो एच जी है उसका अपचयन हो रहा है और पहले वाले में जो क्लोरीन है उसका अपचयन हो रहा है। तो यहाँ दोनों अभिक्रियाओं में हमने देखा कि अपचयन की क्रिया हो रही है जिसमें हाइड्रोजन ऐड हो रहा है या धन विद्युतीय तत्व का जुड़ना या ऋण विद्युतीय तत्व और ऑक्सीजन का निकलना अपचयन कहलाता है। यदि हम इलेक्ट्रॉनिक संकल्पना की ओर जाएं तो इलेक्ट्रॉनिक संकल्पना यानी इलेक्ट्रॉन के आदान प्रदान के आधार पर हम ऑक्सीकरण और अपचयन की परिभाषा दे सकते हैं। ऑक्सीडेशन, यहाँ पर हम कह सकते हैं ऑक्सीडेशन इज लॉस, यानी हम ऑयल ओ I L से इसको समझ सकते हैं। ऑक्सीडेशन की क्रिया में क्या होगी, किसी भी परमाणु द्वारा एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन त्यागे जाएंगे या किसी परमाणु या आयन द्वारा एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन त्यागे जाएंगे तो वहाँ पर जो क्रिया होगी वो होगी ऑक्सीकरण। ऑक्सीडेशन is loss, मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन को हम ऑक्सीकरण कहते हैं। उसी तरह से अपचयन की क्रिया में इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया जाता है। इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्रिया तो किसी परमाणु या आयन द्वारा एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन जब ग्रहण किए जाएंगे तो उसे कहते हैं अपचयन, अपचयन यानी पचाना, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना। तो यहाँ पर रिडक्शन इज गेन, मतलब यहाँ पर आर आई जी से हम इसे व्यक्त कर सकते हैं। याद रखने के लिए शॉर्टकट हम लिख सकते हैं R I G, reduction is gain, oxidation is loss यानी ऑयल। तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन की हम एग्जाम्पल देख लें। तो ऑक्सीकरण की क्रिया में देखिए zinc equal to Z N two plus plus two electron, तो इस क्रिया में क्या हुई, जिंक धातु है जो दो इलेक्ट्रॉन त्याग देता है और जिंक आयन में परिवर्तित हो रहा है। दूसरा हम देख रहे हैं एफ ई टू प्लस है जो एफ ई थ्री प्लस में कन्वर्ट हुआ और एक इलेक्ट्रॉन त्याग देता है। ये हुआ ऑक्सीकरण क्योंकि यहाँ इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्रिया हुई। दूसरी तरफ हम अपचयन के एग्जाम्पल को लें तो अपचयन के एग्जाम्पल में यदि सी you two plus है, सी you two plus यदि दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा तो वो कॉपर धातु में परिवर्तित होगा। तो कॉपर आयन यानी C U two plus plus two electron is equal to copper, तो कॉपर धातु में ये परिवर्तित हुआ। यहाँ पर अपचायक एवं ऑक्सीकारक की परिभाषा को देख लें। अपचायक ऐसे पदार्थ होते हैं जो दूसरे अभिकारकों को अपचयित करेंगे और स्वयं ऑक्सीकृत हो जाते हैं, या हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि अपचायक ऐसे अभिकारक होते हैं जो दूसरे अभिकारकों को इलेक्ट्रॉन देते हैं।
और स्वयं ऑक्सीकृत हो जाते हैं। तो अपचायक में ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि होती है। ऑक्सीकारक ऐसे अभिकारक होते हैं जो दूसरों से, दूसरे अभिकारकों से इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं, ग्रहण करते हैं और स्वयं अपचयित हो जाते हैं। तो दूसरों को वो ऑक्सीकृत करते हैं और स्वयं अपचयित हो जाते हैं। तो यहाँ पर ऑक्सीकरण संख्या में कमी होती है। ऑक्सीकारक में ऑक्सीकरण संख्या में कमी होगी और अपचायक में ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि होती है। यदि हम ऑक्सीकरण और अपचयन को देखें तो ऑक्सीकरण की क्रिया में ऑक्सीकरण संख्या बढ़ेगी, ऑक्सीकरण नंबर, ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ेगा, जबकि अपचयन में ऑक्सीडेशन नंबर कम होता है। इसे हम एक उदाहरण से समझ लेते हैं जिसमें दोनों ही रिएक्शन हो रहा है, ऑक्सीडेशन भी हो रहा है और अपचयन भी हो रहा है। तो two N A plus C L two is equal to two C L minus plus two N A plus. तो यहाँ पर आप देखिए टू एन ए से टू एन ए प्लस बना, तो टू एन ए से टू एन ए प्लस बना मतलब इलेक्ट्रॉन त्याग दिया गया, सोडियम के द्वारा इलेक्ट्रॉन त्याग किया गया। तो सोडियम चूंकि यदि एक सोडियम है तो वो एक इलेक्ट्रॉन त्याग देगा और दो सोडियम है तो वो दो इलेक्ट्रॉन त्याग देगा। तो टू एन ए से टू एन ए प्लस बना। वही दो इलेक्ट्रॉन जो सोडियम ने त्याग दिया था उसे ग्रहण करने के लिए सी एल टू है, तो सी एल टू यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, यहाँ पर सी एल टू का अपचयन होगा और दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके वह टू सी एल माइनस में कन्वर्ट होता है। तो यहाँ पर सोडियम का ऑक्सीकरण होता है और क्लोरीन का अपचयन होता है। तो सोडियम यहाँ पर चूंकि इसमें ऑक्सीकरण की क्रिया हो रही है तो सोडियम यहाँ पर अपचायक है और जबकि क्लोरीन में यहाँ पर अपचयन की क्रिया होती है तो क्लोरीन यहाँ पर ऑक्सीकारक की तरह कार्य कर रहा है। तो आपने देखा इस एग्जाम्पल में कि अपचायक जो है उसमें ऑक्सीकरण हो रहा है और जो ऑक्सीकारक है उसमें अपचयन की क्रिया होती है। या भी कह सकते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया में दो प्रकार से क्रिया हो रही है, ऑक्सीकरण भी हो रहा है और अपचयन भी हो रहा है। यानी किसी अभिक्रिया में जब दोनों चीज़ें, दोनों अभिक्रियाएं साथ-साथ होती हैं, यानी एक पदार्थ का ऑक्सीकरण हो रहा है और वहीं उसी अभिक्रिया में दूसरे पदार्थ का अपचयन हो रहा है, तो ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रिया जहाँ साथ-साथ होती हैं तो इसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। रिडक्शन प्लस ऑक्सीडेशन, रिडक्शन से हमने लिया आर ई डी और ऑक्सीडेशन से लिया ओ एक्स, तो दोनों को जब मिलाते हैं तो होता है रेडॉक्स। तो रेडॉक्स अभिक्रिया जहाँ पर दोनों चीज़ें साथ-साथ होती हैं। यहाँ पर हम जो इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्रिया या इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की जो क्रिया है इसे हम दो नामों से जान सकते हैं। जैसे इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्रिया को डी इलेक्ट्रोनेशन भी कह सकते हैं। इसी तरह से जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्रिया है उसे हम इलेक्ट्रोनेशन भी कह सकते हैं। तो रेडॉक्स अभिक्रिया जिसमें कि इलेक्ट्रोनेशन और डी इलेक्ट्रोनेशन दोनों ही चीज़ें साथ-साथ होती हैं तो उसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। अब हम ऑक्सीकरण और अपचयन को समझने के लिए कुछ और उदाहरण देख लेते हैं, जिससे आपको ये पहचानने में आसानी होगी कि ऑक्सीकरण कैसे हो रहा है और अपचयन कैसे हो रहा है। तो हमने जाना कि ऑक्सीकरण की क्रिया में इलेक्ट्रॉन त्याग दिया जाता है और अपचयन की क्रिया में इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर किया जाता है। तो उदाहरण में आप देखिए, देखकर आप पहचान सकते हैं F E two plus equal to F E three plus plus electron. तो यहाँ इलेक्ट्रॉन निकलने की क्रिया हो रही है, इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, एफ ई टू प्लस से एक इलेक्ट्रॉन निकला तो एफ ई थ्री प्लस में कन्वर्ट हुआ, तो यहाँ पर ऑक्सीकरण की क्रिया हुई। दूसरी तरफ aluminium three plus plus three electron equal to aluminium, तो एल्यूमिनियम थ्री प्लस है यानी यहाँ तीन इलेक्ट्रॉन की कमी है जिसमें तीन इलेक्ट्रॉन लिया जा रहा है और एल्यूमिनियम आयन एल्यूमिनियम धातु में परिवर्तित हुआ, तो यहाँ पर रिडक्शन की क्रिया हुई यानी अपचयन की क्रिया हो रही है। दूसरा हम देख रहे हैं manganese M N two plus plus two H two O is equal to M N O two plus four H plus plus two electron. तो यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, तो इलेक्ट्रॉन निकलने की क्रिया लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीडेशन या ऑक्सीकरण कहलाता है। अगला रिएक्शन आप देखिए, two H two O plus two electron equal to H two plus two O H minus. तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्रिया हो रही है यानी गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ पर क्या होगा, अपचयन, इलेक्ट्रॉन लेने की क्रिया, अपचयन की क्रिया। तो आप ऐसे कई अभिक्रियाओं का अध्ययन करके उसको प्रैक्टिस करके पहचान सकते हैं कि ऑक्सीकरण की अभिक्रिया कौन सी होती है और अपचयन की अभिक्रिया कैसी होती है। अब हम जानेंगे कि विद्युत अपघट्य क्या होते हैं। विद्युत अपघट्य ऐसे पदार्थ होते हैं जो जलीय विलयन में या गलित अवस्था में यानी पिघली अवस्था में विद्युत धारा का प्रवाहन कर सकते हैं। तो इसमें जो विद्युत धारा का प्रवाहन होता है वो आयनों के कारण होता है।